Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे TRIPURA UNIVERSITY की। सो, ये एक central university है, इनकी तरफ से नया नोटिस आया है phd से रिलेटेड एंड उसी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो, उसे देखने के लिए सबसे पहले आपको TRIPURAUNIV.ac.in इस वेबसाइट पे विजिट करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट है। स्क्रॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस दिख रहे हैं, तो जो भी न्यूज़ एक्सप्लोर करनी है उसे अच्छे से एक्सप्लोर कर लीजिएगा, देख समझ लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ एडमिशन का ऑप्शन है ना, इस पर हमें क्लिक करना होगा। फिर एडमिशन से रिलेटेड सारे नोटिसेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो देखिए फर्स्ट ही नोटिस है फुल टाइम phd प्रोग्राम का under ADF AICTE doctoral fellowship. Okay, तो ये है प्रोग्राम, इसके अंडर यहाँ पे सीट्स आए हुए हैं, नोटिफिकेशन आया हुआ है। तो चलिए इसे ओपन करके देखते हैं। सो यस, ये है नोटिफिकेशन। सो देखिए IT, information technology, then computer science and engineering and electrical engineering, ये डिपार्टमेंट्स हैं। सो आईटी में फाइव फेलोशिप्स, फाइव सीट्स है, देन सीएसई में दो हैं एंड इलेक्ट्रिकल में एक है। क्या रिक्वायरमेंट है? सो एम टेक होना चाहिए IT, C S C, E C या ई में, या एम सी ए हो या एम एस सी भी है तो आप एलिजिबल हैं आईटी के लिए। अगर सीएससी में अप्लाई करना है तो एम टेक होना चाहिए सीएससी में या आईटी में, एंड इलेक्ट्रिकल के लिए ऑफकोर्स एम टेक होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या इक्विवेलेंट में। देन जो प्रोफार्मा है वो वेबसाइट पे अवेलेबल है। एडीएफ के जो भी नॉर्म्स हैं आप ये जो कॉपी कर लीजिएगा लिंक को या सर्च कर लेंगे अगर नॉर्मली भी गूगल में एडीएफ स्कीम रिक्वायरमेंट्स एक्सेट्रा तो मिल जाएगा। तो देखिए और क्या है रिक्वायरमेंट्स, तो लास्ट फाइव इयर्स में आपके पास वैलिड गेट या नेट या जेआरएफ होना चाहिए, राइट। जेआरएफ मैंडेटरी नहीं है क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ फेलोशिप मिलेगी, बट हाँ नेट जेआरएफ या गेट स्कोर होना चाहिए लास्ट फाइव ईयर्स में, ठीक है। उसके बाद परसेंटेज, तो यूजी पीजी दोनों में सेवेंटी परसेंट, कितना सेवेंटी या to be precise six nine point five या उससे ज़्यादा होना चाहिए। सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव से कम हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते यूजी पीजी दोनों लेवल्स में, राइट। तो ये हो गया रिक्वायरमेंट। देन ये हो गई कंडीशन क्या चाहिए फुलफिल करनी है। ऑल्सो एज थर्टी ईयर से कम होनी चाहिए एडमिशन के टाइम तक, तो देख लीजिएगा। बाकी मैंने बहुत ज़्यादा बार इसको डिस्कस किया है लास्ट ईयर, तो आप चाहें तो प्रीवियस वीडियोस को सर्च कर सकते हैं एडीएफ सर्च करके। एनीवे अप्लाई कहाँ से करना है, तो देखिए ये है पोर्टल, अभी विजिट कर लेंगे हम। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के टाइम आपको ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर वगैरह फिल करना होगा, उसी पे आपके लिए ओटीपी या लॉगिन डिटेल्स वगैरह सेंड की जाएंगी। एंड फर्स्ट पासवर्ड के बाद इट इज़ सजेस्टेड और रिकमेंडेड कि आप उसे चेंज कर दें, ठीक है। नेक्स्ट लॉगिन करने के बाद आप एडीएफ प्रोग्राम के अंडर अपने एप्लीकेशन को फिल कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी है, कोई भी इशू है तो आप डॉक्टर मजूमदार को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ये नोडल ऑफिसर हैं एडीएफ के लिए, राइट। आपके पास ये ईमेल आईडी है तो आप इस ईमेल आईडी पे सर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर कोई भी क्वेरी है। नेक्स्ट देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन सभी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको पाँच जनवरी तक कर देनी है। सो बेसिकली डेडलाइन और the last date is fifth of January twenty twenty three. And बाकी यस, अगर दोनों एक से ज़्यादा डिपार्टमेंट में बेसिकली अप्लाई कर रहे हैं तो सेपरेटली करना होगा।
एप्लीकेशन को सबमिट करने के बाद आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा वाइवा के लिए, और अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं तो आपको ईमेल वगैरह से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। So basically interview obviously directly interview होना है एंड बाकी जो भी डिटेल्स थी वो हमने देखी। तो चलिए एक बार हम ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल पे भी विजिट कर लेते हैं। सो यस गाइज, ये है पोर्टल, ठीक है, TRIPURA UNIVERSITY central university admission dot Tripura univ dot in. तो आप यहाँ पे विजिट कर लीजिएगा। I think yes regular PhD course आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद यस यहाँ पे बाकी इन्फॉर्मेशंस हैं, तो एक बार इसको देख लीजिएगा कि आप अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं, क्योंकि ये तो वैसे रेगुलर के लिए लिखा है बट एडीएफ के अंडर ओपन है एडमिशन्स, तो इसको हमें चेक करना होगा। तो इसको एक बार रजिस्टर नाउ करके चीज़ों को देख लीजिएगा, नहीं होता तो आपको डिटेल्स दिख गई है ना कॉन्टैक्ट की, उन्हें कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, या फिर एक बार आप खुद से भी वेबसाइट एक्सप्लोर कर लीजिएगा अगर कोई और लिंक हो तो। Right, so that is it for today. ये था, ये था आज का वीडियो एंड ये थी information related to TRIPURA UNIVERSITY। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and video helpful लगा तो इसे शेयर कर दीजिएगा। And that is it for today. Thank you so much for watching.